हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज की हमारी कहानी है मोहब्बत तेरे नाम की का भाग चार। आपने पिछले वीडियो में सुना कि अभय अदिति को अपने दोस्त की पार्टी में ले जाता है। अदिति अभय के दोस्त को देखकर डर जाती है। आखिर क्यों डर गई अदिति, यह जानने के लिए अब आगे सुनिए। अदिति वॉशरूम में पहुँच गई थी और इधर राहुल जब अभय को देखा तो खुशी से झूम उठा। वो अभय को अपने पास बुलाया और दोनों एक दूसरे के गले लग गए। राहुल अभय से पूछता है, यार भाभी कहाँ है, वो नहीं आई क्या? यार क्या आज भी तू उस काम्या के साथ ही आया है? तुझे पता है ना कि मुझे काम्या पसंद नहीं है, तू उसे छोड़ क्यों नहीं देता? अभी अभय कुछ बोलता कि तभी वहाँ काम्या आ गई और राहुल को हाय बोली तो राहुल बिना कुछ जवाब दिए अभय से बात करने में बिजी हो गया। काम्या को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आई और वो गुस्से से पीछे की तरफ मुड़ी और वॉशरूम की तरफ चली गई। दरअसल उसने अदिति को जब वॉशरूम जाते देखा तो वो जानबूझकर अभय से बात करने चली आई ताकि उसकी इम्पोर्टेंस उस पार्टी में बढ़ जाए, पर उसे अभय के इग्नोर करने से वो गुस्से में आ गई और अदिति से बदला लेने के लिए वो वॉशरूम की तरफ चल दी। वॉशरूम में अदिति खुद को देख रही थी और खुद से ही बोल रही थी, नहीं नहीं तुमको उसके सामने नहीं आना है, नहीं उसे तुम्हारे बारे में पता नहीं लगने देना, नहीं तो अच्छा नहीं होगा, नहीं मुझे अभी यहाँ से निकलना होगा, हाँ मुझे कोई बहाना बनाना होगा। वो ये बोलते वक्त बहुत ज़्यादा डरी हुई थी, उसके पैर काँप रहे थे। तभी उसको किसी के कदमों की आवाज़ आई। उसने सामने लगे आईने में देखा और उसको देखते ही उसकी आंखें डर से भर गईं। वो सूरज था, राहुल का सौतेला भाई। वो राहुल से बस एक साल छोटा था। वो एक शैतान था, जीता जागता शैतान। उसने ना जाने कितने ही लोगों के मर्डर किए होंगे। ये सब तो उसके बाएं हाथ का खेल था। अदिति उसको देखकर डरते हुए पीछे मुड़ी। वो डरते हुए बोली, तुम तुम यहाँ कैसे? मेरे पास मत आना वरना। अदिति को ऐसे देखकर सूरज जोर जोर से हंसने लगा और उसके तरफ धीरे धीरे बढ़ते बोला, वरना वरना क्या क्या कर लोगी तुम? तुम्हें तो मैं कब से ढूंढ रहा था, अब जाके हाथ लगी है, ऐसे कैसे जाने दूं तुम्हें? ये बोलते हुए अदिति के एकदम पास पहुंच गया। अदिति उससे दूर जाने के लिए भागी, लेकिन उसने उसको कमर से पकड़ लिया और दीवार से चिपका दिया। अदिति रोने लगी। वो रोते बोली, जाने दो प्लीज़, जाने दो, छोड़ दो मुझे। ये कहते वक्त वो उसके बाहों से निकलने की कोशिश कर रही थी, लेकिन निकल नहीं पा रही थी। सूरज उसके गले के पास आकर सांसों को तेज भरते बोला, उफ, तुम्हारी ये खुशबू आज भी मुझे मदहोश कर देती है। उसने अपनी पकड़ अदिति के कमर पर और तेज कर दी। उसमें जरा भी दया भावना नहीं थी।
वो एक घटिया मुस्कान देते हुए बोला, वैसे तुमने छुपने की जगह बहुत अच्छी चुनी थी मुझसे। अभय खुराना, हाँ उसके बारे में तो कोई सोच भी नहीं सकता था, पर तुम तब तक ही वहाँ थी जब तक मुझे तुम्हारा पता नहीं था। अदिति उसको डर के साथ गुस्से से देखते बोली, छोड़ो मुझे, अगर अभय को पता चल गया तो वो तुम्हें छोड़ेगा नहीं। सूरज उसकी तरफ हंसते हुए बोला, क्या क्या बताओगी उसे? क्या उन दो दिनों के बारे में उसे बताओगी जो तुमने मेरे कमरे में मेरे बिस्तर पर मेरे साथ बिताए थे? ये बताओगी? चलो माना तुमने बता दिया, लेकिन क्या तुम्हारे ये बताने के बाद वो तुम्हारा यकीन करेगा? अदिति ये सुनकर सहम गई। उसने मन ही मन सोचा, हाँ अभय मेरा यकीन क्यों करेगा, मैं क्या हूँ उसकी, बस चार साल के लिए उसकी बीवी, वो मेरा यकीन क्यों करेगा? ये सोचने के बाद उसकी आंखों से दर्द भरे आंसू निकल आए। सूरज उसको इस तरह से तकलीफ में देखकर बहुत खुश था। उसने अदिति के मुंह को अपने एक हाथ से पकड़ लिया और उसकी आंखों में देखते हुए बोला, तुम अब तो पहले से भी ज़्यादा खूबसूरत लग रही हो, अब मुझसे तुम्हारे साथ फिर से वही सब करने का इंतज़ार नहीं हो रहा है। अदिति उसके सीने पर अपने हाथों को ज़ोर ज़ोर से मारते हुए बोली, छोड़ो मुझे, घटिया इंसान छोड़ो। तभी सूरज का फ़ोन रिंग किया, उसे एक कॉल आई। उसको सुनकर वो बोला, मैं अभी आधे घंटे में पहुंचता हूँ। ये बोलकर उसने कॉल कट कर दी और उसने अदिति के दोनों हाथ की कलाइयों को पकड़कर बोला, पूजा। ये नाम सुनकर अदिति एकदम शांत हो गई। वो उसको फिर से डर से देखने लगी। वो मुस्कुराता हुआ बोला, हाँ पूजा, वो सिंगापुर में है ना? अदिति उसको डर से भरे हैरान नज़रों से देख रही थी। उसको ऐसे देखते वो बोला, क्या हुआ, हैरान हो मुझे कैसे पता चला? उसका मुझे तो ये भी पता है कि वो कब क्या करती है। मेरे आदमी उस पर हर वक्त नज़र रखे हुए हैं। जब तुम अचानक से गायब हो गई थी तो मुझे लगा कि कभी ना कभी तो तुम उससे मिलने ज़रूर जाओगी, लेकिन तुम तो यहीं थी मेरी आंखों के नीचे और मैं तुम्हें ढूंढ भी नहीं पाया। अगर अब तुमने मुझसे दूर भागने की कोशिश भी की तो तुम्हारी एकमात्र बचपन की दोस्त पूजा, तुम्हारे सुख दुख की साथी पूजा को मेरे आदमियों का खिलौना बनने में देर नहीं लगेगी, समझी? अभी वो ये सब बोल ही रहा था कि तभी बाहर से उसका एक आदमी आया और उसने उसके कानों में कुछ कहा। उसके बाद सूरज ने अदिति को छोड़ दिया और बोला, तुम्हारा पति तुम्हें ढूंढते हुए आ रहा है, अपना चेहरा ठीक कर लो, मैं तुमसे जल्दी ही मिलूंगा डार्लिंग। ये बोलकर उसने अदिति के होठों को अपने अंगूठे से छुआ और फिर मुड़कर चला गया। उसके जाने के बाद अदिति वहीं फर्श पर बैठ गई और रोने लगी। काम्या ने छुपकर ये सब देख लिया था। उसे कुछ सुनाई तो नहीं दिया, लेकिन वो एक नफरत भरी मुस्कान के साथ बोली, मुझे नहीं लगा था कि यह मौका इतने जल्दी मुझे मिल जाएगा। अब तुम देखना अदिति, तुमको मैं कैसे बर्बाद करती हूँ। ये बोलते हुए वो वहाँ से चली गई। इधर अभय ने जब काफ़ी देर तक अदिति को नहीं देखा तो उसको उसकी चिंता होने लगी। वो उसको ढूंढते वॉशरूम तक पहुंचा। तब तक अदिति ने अपना मेकअप ठीक कर लिया था।
अभय ने अदिति को आवाज़ लगाई तो अदिति बाहर आ गई। उसने अपने नज़रों को नीचे कर रखा था। अभय उसको देखकर बोला, तुम ठीक तो हो ना? अदिति ने हाँ में सर हिला दिया। तो अभय ने उसका हाथ पकड़ लिया और उसको पार्टी हॉल की तरफ़ ले जाते बोला, आओ मैं तुम्हें अपने दोस्त से मिलाता हूँ। उसने तुरंत राहुल को आवाज़ लगाई, राहुल। ये सुनकर अदिति फिर से जम गई। उसको अपने किस्मत पे हँसी आ रही थी। वो जिसको चाहती थी सब तो उसको छोड़कर जा चुके थे, फिर क्यों उसको दोबारा उससे सामना करना पड़ रहा था? पर अब उसके पास कोई रास्ता भी तो नहीं था। आज नहीं तो कल उसे उसका सामना करना ही पड़ता, तो आज क्यों नहीं? राहुल ने जैसे ही अपना नाम सुना वो पीछे मुड़ा। उसने एक बड़ी स्माइल देते हुए अभय की तरफ़ देखा, फिर उसने उसके साथ खड़ी लड़की को देखा, जिसको देखकर उसने अपने बढ़ते कदमों को रोक लिया। उसकी मुस्कुराहट खत्म हो गई थी। उसे ऐसा लगा जैसे किसी ने उसके पैरों के नीचे से ज़मीन ही खींच ली हो। उसकी आँखों में प्यार, नफरत और दर्द तीनों ही भावना दिख रही थी। उसकी आँखें भर आई। तभी अभय उसके पास आया और बोला, इनसे मिलो, my wife Aditi. Aditi ने राहुल की तरफ़ देखते हुए एक हल्की सी मुस्कान के साथ कहा, हेलो। उसकी वो मुस्कान राहुल के लिए ऐसी थी जैसे मानो किसी ने उसके दिल में खंजर उतार दिया हो। उसने खुद को संभाला और एक नकली मुस्कान के साथ बोला, हेलो भाभी, मैं राहुल, अभय के बचपन का दोस्त। अभय ने तो आपको मेरे बारे में बताया ही होगा। ऐसा बोलते उसने अपना एक हाथ मिलाने के लिए आगे बढ़ाया। अदिति ने ना चाहते हुए भी हाथ मिला लिया। राहुल ने उसके हाथों को कस के दबा दिया। अदिति को बहुत तेज दर्द हो रहा था, लेकिन वो उस दर्द के आगे कुछ भी नहीं था जो उसने राहुल को दिया था। वो उस दर्द को बर्दाश्त करते हुए मुस्कुरा रही थी और वो दोनों एक दूसरे की आँखों में देखे जा रहे थे और अभय ये सब बहुत ही चुपचाप से देख रहा था। तभी अभय ने मजाक करते बोला, अरे बस भी कर, अब छोड़ भी दे अपनी भाभी का हाथ। तो राहुल ने अदिति का हाथ छोड़ दिया, फिर हँसते हुए अभय को देखा और बोला, यार तूने बताया ही नहीं कि भाभी इतनी सुंदर है। अभय ने अदिति की तरफ़ देखा जो झूठी हँसी लिए मुस्कुरा रही थी, पर फिर भी वो बहुत खूबसूरत लग रही थी। अभय बोला, वो तो है। राहुल ने अभय से कहा, तुझे मैं अपनी होने वाली वाइफ से मिलवाता हूँ। उसने आवाज़ लगाई, सनाया। ये सुनकर सनाया उसकी तरफ़ आते बोली, हाँ बोलो राहुल। राहुल ने कहा, इनसे मिलो, ये हैं अभय और इनकी वाइफ अदिति। सनाया ने जब अदिति को देखा तो वो बहुत ज़्यादा डर गई। डर के कारण उसकी जबान लड़खड़ाने लगी। वो डरते बोली, हेलो, आपसे मिलकर अच्छा लगा।
अदिति ने भी उसको देखकर स्माइल किया और हेलो बोला। तभी उनके पीछे से किसी की आवाज़ आई, अरे भाई, यहाँ क्या हो रहा है? सभी लोग उस दिशा में देखने लगे। वो आवाज़ सिंघानिया ग्रुप के चेयरमैन विजय सिंघानिया की थी। सिंघानिया ग्रुप बिज़नेस वर्ल्ड में जाना माना नाम था, पर पिछले कुछ सालों से उनकी कंपनी की हालत कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं चल रही थी। वो धीरे धीरे उन लोगों की तरफ़ आया और वहाँ आकर अभय की तरफ़ देखकर बोला, ओ तो मिस्टर अभय भी आए हैं यहाँ। फिर उसने अदिति की तरफ़ देखा, वो उसको वहाँ देखकर घबरा गया। उसको इस तरह से देखकर सनाया ने उसका हाथ धीरे से पकड़ लिया और उसको शांत रहने का इशारा किया। राहुल ने अभय से कहा, अभय इनसे मिलो, ये हैं मेरे होने वाले फादर इन लॉ। उन दोनों ने एक दूसरे को हेलो किया। राहुल बस एक टक अदिति को देखे जा रहा था। उसके मन में कई सवाल थे और अभय उसको ऐसा करते हुए बस देखे जा रहा था। उसके दिल में एक अजीब सा डर घर कर रहा था। तभी राहुल ने सनाया को अपने तरफ़ खींचा और उसके कमर पर हाथ रखते हुए बोला, चलो डियर, पार्टी शुरू करते हैं। ऐसा बोलकर वो लोग वहाँ से चले गए। जाते वक्त भी राहुल अदिति को देखते जा रहा था। अदिति को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो रही थी। उसे राहुल का उसकी तरफ़ से बर्ताव बर्दाश्त नहीं हो रहा था। वो चाहती थी कि जाए और जाके उसे सब कुछ बता दे, उसे बता दे कि उसकी प्यारी अदिति को बर्बाद करने के पीछे ये इंसान के खाल में छिपे भेड़िए हैं। वो देख रही थी उन सबको वहाँ। वो उनमें से एक एक को पहचान रही थी। वो सभी उसकी बर्बादी का कारण था, लेकिन वो कुछ नहीं कर सकती थी सिवाय उनको यूँ अपने सामने देखकर मुस्कुराने के। वो सभी एक हॉल की तरफ़ बढ़ गए। वहाँ पर सबके लिए बैठने के लिए इंतज़ाम किया गया था। रिंग सेरेमनी शुरू हुई और सभी तालियाँ बजा रहे थे। अदिति भी फीकी मुस्कान लिए बस तालियाँ बजाए जा रही थी। पूरे वक्त वो यही सोचती रही कि ऐसा क्या हो गया मेरे साथ, अगर सब कुछ ठीक होता तो आज उसकी जगह मैं वहाँ होती। अभय कभी अदिति को देखता तो कभी राहुल को, उसके दिल में एक बेचैनी सी हो रही थी। सेरेमनी के बाद राहुल ने माइक लेते हुए सभी से कहा, लेडीज़ एंड जेंटलमैन, आप सभी का यहाँ आने का बहुत बहुत शुक्रिया। आज का दिन मेरे लिए बहुत खास है क्योंकि आज मैं अपनी लाइफ के बहुत इम्पोर्टेंट लोगों से मिला। आज मैं बहुत समय बाद अपने बचपन के दोस्त अभय से मिला और सबसे खास उनकी वाइफ अदिति भाभी से मिला। अभय वाइन का गिलास हाथ में लिए राहुल को देख रहा था। फिर उसने अपनी नज़र अदिति पर टिका दी, जो कुछ घबराई हुई थी और बस सर झुकाकर नीचे की तरफ़ देखे जा रही थी। फिर राहुल ने बोला, तो आज मैं अपने भाभी जी से रिक्वेस्ट करूँगा कि वो स्टेज पर आएँ और हम सबके लिए एक गाने गाएँ, और हाँ, कोई बहाना नहीं चलेगा, तो प्लीज़ हमारे लिए बस एक गाना, तो ज़ोरदार तालियाँ हो जाएँ मिस अदिति खुराना के लिए।
सभी लोग तालियां बजाने लगे। अभय को राहुल पर बहुत गुस्सा आया कि बिना पूछे उसने सबके सामने गाने को क्यों बोला। पता नहीं अदिति को गाना आता भी है या नहीं। उसने अदिति की तरफ थोड़ा चिंता के भाव से देखा, लेकिन इस समय भी उसने वाइन के गिलास अपने हाथों में पकड़ रखा था। सोफे पर महाराजाओं की तरह शान से बैठा था। उसने वाइन की सिप लेते हुए अदिति को देखा, जो अपने जगह से खड़ी हो गई थी। पहले तो अदिति ने सोचा कि वो मना कर दे, लेकिन उसे याद आया कि अगर वो नहीं जाती तो अभय की बेइज्जती हो जाएगी, इसलिए वो उठकर गई और स्टेज की तरफ चल दी। उसको यूं जाता देख अभय का दिल तेजी से धड़कने लगा। उधर सनाया भी गुस्से से लाल हो जाती है। वो अदिति को ऐसे देखती है जैसे वो उसको कच्चा ही खा जाएगी, लेकिन वो कुछ भी नहीं कर सकती थी सिवाय मुस्कुराने के। उसने जब अदिति को देखा था वो तभी समझ गई थी कि ये सब अब आसान नहीं होने वाला है। स्टेज पर पहुंचने के बाद अदिति पियानो बजाने को बैठी। अभय अपना सर नीचे किए हुए अपने ग्लास के वाइन को देख रहा था। तभी अदिति ने पियानो बजाना शुरू कर दिया। अभय को जब पियानो की आवाज़ सुनाई दी तो उसने अपना सर उठाया और हैरानी से अदिति को देखने लगा। ऐसा इसलिए था क्योंकि उसने सोचा कि अदिति एक अनाथ थी तो उसने बहुत ही मुश्किल से अपनी पढ़ाई कंप्लीट की होगी, तो उसने पियानो बजाना कैसे सीखा? उसके तो बहुत पैसे खर्च होते हैं। ये सब बातें अभय के दिमाग में चल ही रही थी कि फिर उसने अपना दिमाग इन सब बातों से हटा दिया और अदिति की तरफ प्यार से देखने लगा। उसे अदिति पियानो के सामने बैठी बहुत ही सुंदर लग रही थी। राहुल भी उसे बहुत ध्यान से देख रहा था। वो ये जानता था कि अदिति को अपने दिल की बातें गानों में बोलना अच्छा लगता था। वो बस उसके दिल की बातों को समझना चाहता था। उसके होंठों पर जो मुस्कुराहट थी वो कहीं गायब सी हो गई और वो शांति से अपनी जगह बैठ गया और बस अदिति को देखने लगा। अदिति ने अपनी आंखें बंद कर ली और गाना शुरू किया। अभय जब अदिति की आवाज़ सुनता है तो उसकी आंखें खुली की खुली रह जाती हैं। उसे वो आवाज़ इतनी ज़्यादा प्यारी लगती है जैसे इससे प्यारी आवाज़ उसने पहले कभी सुनी ही ना हो। लेकिन जब वो शब्दों पर ध्यान देता है तो उसे लगता है मानो किसी ने उसके सीने पर पत्थर रख दिया हो। उस आवाज़ में उसे बहुत दर्द का एहसास होता है। वो अपनी आंखों को छोटी कर लेता है और राहुल को ध्यान से देखने लगता है। राहुल भी अब बस अदिति को देखे जा रहा था। अभय को ये अच्छा नहीं लगता। वो अपने वाइन के गिलास को तेज़ी से पकड़ लेता है और वाइन पीने लगता है। अदिति राहुल को देख और आगे गाने लगी। अदिति अपनी जगह खड़ी हो गई। सारे लोग तालियां बजाने लगे और अदिति की बड़ाई करने लगते हैं। सबकी आंखें नम हो चुकी थीं, लेकिन अभय ना अपने जगह से उठा और ना ही वो तालियां बजाया।
वो एक नज़र राहुल को देखता है, जिसकी आंखों में आंसू थे। अभय ने ये सब देखा, फिर वाइन पीने लगा। उसके सीने में दर्द हो रहा था, ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने उसके दिल को निकाल लिया हो। उसने ग्लास पर अपनी पकड़ और तेज कर ली। थोड़ी देर बाद सब बातों में व्यस्त हो गए। अभय की नज़र अदिति को खोज रही थी। हालांकि उसके पास बहुत से लोग खड़े थे और उससे सम्मान के साथ बात कर रहे थे, लेकिन अभय की आंखों में एक खालीपन था। जब अदिति उसको दिखाई नहीं दी तो उसने अपनी नज़रें राहुल को खोजने के लिए घुमाई, लेकिन उसे वो भी कहीं नहीं दिखाई दिया। उसकी आंखें और गहरी हो गई। उसने इधर उधर देखा, फिर मन ही मन सोचा, अदिति तुम कौन हो, आखिर क्या राज है तुम्हारा? जब दोनों ही अभय को पार्टी में नजर नहीं आए तो अभय उनको खोजता हुआ बाहर की तरफ चला गया। उसने अपने एक हाथ में वाइन की गिलास पकड़ी हुई थी। ऐसा लग रहा था जैसे मानो अगर आज उसे उस उदासी में डूबने से कोई बचा सकता है तो वो बस वाइन है। उसने ब्लैक कलर का सूट पहन रखा था। उसके जिस हाथ में वाइन थी उसमें उसने अपनी सिल्वर वॉच पहन रखी थी और अपना एक हाथ अपने पैंट के जेब में डाल रखा था। उसने अपने चेहरे पर अपने अंदर चल रहे तूफान को नजर नहीं आने दिया। उसे देखकर लग रहा था जैसे कोई घमंडी राजा अपने महल में चला जा रहा हो। उसने अपने कदमों को चलते रोक लिया और अपने आप को एक पोल के सहारे खड़ा कर लिया। वो जहाँ खड़ा था वहाँ अंधेरा था जिससे कोई उसको देख नहीं सकता, पर वो सामने खड़े उन दोनों को देख सकता था। उसे पता था कि आज उसका दिल टूटने वाला है। फिर वो खुद को उनकी बातों को सुनने से रोक नहीं पाया। वो शांत भाव से उन्हें बस देखे जा रहा था। राहुल ने अदिति के एक हाथ को पकड़ लिया और उसकी आंखों में देख रहा था और उसने बोला, मुझे यकीन नहीं होता, पहले मैं, फिर मेरा भाई और अब मेरा दोस्त। मैं तो ये सोच भी नहीं सकता था कि तुम इतना गिर जाओगी, पैसों के लिए कुछ भी करोगी। मुझे तो पता ही नहीं था। ये बोलते समय उसने अदिति की कलाई को बहुत कस के पकड़ रखा था। अदिति को बहुत दर्द हो रहा था, पर उससे ज़्यादा दर्द तो उसे उसकी कही बातों से हो रहा था। उसका एक एक शब्द ऐसे लग रहे थे मानो कोई हजारों सुइयां उसके जिस्म में चुभो रहे हों। उसने अपना हाथ छुड़ाते हुए कहा, छोड़ो छोड़ो मुझे राहुल, कोई देख लेगा, छोड़ो मुझे, मैं अब किसी की बीवी हूँ, छोड़ो मुझे। राहुल हंसा और हंसते उसने अदिति को देखा और उसके हाथों को उसकी पीठ के पीछे ले जाकर पकड़ लिया और उसको अपने करीब कर लिया और बोला, बीबी कैसी बीबी, किससे झूठ बोल रही हो तुम? तुम्हें क्या लगता है कि मुझे पता नहीं है कि वो तुमको छूता भी नहीं है? वो तो तुम्हारे ही सामने किसी और के साथ वो सब करता है। वो तो तुम्हें उस काबिल भी नहीं समझता और खुद को उसकी बीवी कहती हो। अरे मैं तो तुम्हें मुझे धोखा देने के लिए माफ़ भी कर देता, लेकिन मुझे नहीं पता था कि तुम इतनी लालची होगी कि अपने आप को बेच दोगी। ये सुनकर अदिति ने अपनी आंखें बंद कर ली और उसकी आंखों से बेतहाशा आंसू निकल पड़े।
अभय ये सब सुन रहा था। उसने वाइन के गिलास को इतनी तेज पकड़ा कि वो उसके हाथों में ही टूट गई और उसके हाथों से खून निकलने लगा और उसने अपने आप में ही बोला, नहीं, तुम वो लड़की नहीं हो सकती। नहीं, उसका दिल भी उस गिलास की तरह टूट चुका था। उसकी आंखों में अदिति के लिए गुस्सा उतर आया। राहुल ने जब अदिति को आंखों से आंसू निकलते देखा तो उसको बहुत तकलीफ हुई। उसको अदिति उस वक्त बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रही थी, ऐसे लग रही थी मानो वो कोई निर्दोष हो। राहुल बहक गया। उसने अदिति को पीछे के दीवार से लगा दिया और उसके होंठों पर किस करने के लिए उसकी तरफ झुकने लगा। अदिति ने जब उसको ये करते देखा तो उसने राहुल को धक्का देना शुरू कर दिया और बोली, राहुल तुम ये क्या कर रहे हो? मैं अब किसी और की बीवी हूँ, छोड़ो मुझे, ये गलत है, छोड़ो, ऐसा मत करो। राहुल उसको और कस के पकड़ लेता है और बोलता है, क्या गलत? जब तुमने मेरे साथ होते हुए भी मेरे भाई के साथ वो सब किया तो तुम्हें गलत नहीं लगा, तो फिर आज मेरे साथ वो सब करने में गलत कैसा है? अभय अभय तो तुम्हें कभी छुएगा भी नहीं, तो फिर क्यों? अदिति ने जब ये सुना तो उसका दिल पूरी तरह से टूट गया। उसने राहुल को जोरों से धक्का दिया और उसके गालों पर एक चांटा कस के लगा दिया और बोली, कितनी घटिया सोच है तुम्हारी, मुझे हैरानी हो रही है कि मैंने तुमसे प्यार कैसे किया। तुम भी बाकियों के जैसे नीच हो। और हाँ, अभय मेरे पति हैं, वो आज नहीं तो कल मेरे पास ही आएंगे। अगर मुझे उनका दस साल तो क्या पूरी ज़िंदगी अगर इंतज़ार करना पड़ा तो मैं करूँगी, लेकिन अब ये मेरा शरीर, मेरी आत्मा सब अभय की है। ये बोलकर अदिति पीछे मुड़ी और रोते हुए बाहर की तरफ चली गई। वो भागकर कार में पहुंच गई और उसमें बैठकर रोने लगी। राहुल वहीं खड़ा उसको जाते हुए देख रहा था। फिर उसने अपना हाथ कस के सामने की दीवार पर दे मारा और चिल्लाता हुआ वहीं फर्श पर बैठ गया। उसने अपने सिर को अपने दोनों पैरों के बीच कर लिया और रोते बोलने लगा, क्यों क्यों किया तुमने ऐसा मेरे साथ? मैंने तो तुम्हें अपना सब कुछ माना था, तो फिर क्यों किया? क्यों चली गई तुम मुझे बिना बताए? मैं तुम्हें माफ़ कर देता जो भी तुमने मेरे साथ किया, लेकिन तुम मुझे छोड़ के क्यों चली गई? और फिर वो रोने लगा। अभय उसको देख रहा था। उसने सब कुछ देखा और सब कुछ सुना था। जब अदिति ने उसे अपना पति कहा, उसे सिर्फ उसका कहा, उसका पूरी ज़िंदगी इंतज़ार करने को कहा, तो उसकी टूटी हुई उम्मीदें वापस लौट आई। उसने सब कुछ अब अदिति के मुंह से सुनने का फैसला किया और वो भी गया और जाकर शांति से कार में बैठ गया। जब अदिति ने उसको देखा तो वो बोली, सॉरी, मैं बिना बताए चली आई, मुझे अंदर कुछ अच्छा नहीं लग रहा था। तो अभय ने कुछ नहीं बोला, उसने सिर्फ हाँ मैं बोला और फिर शांति से अपनी आंखें बंद करके आराम करने लगा। अदिति भी अपने आंसुओं को छिपाते हुए विंडो से बाहर देखने लगी। अदिति को क्या पता था कि आज काली रात उसके लिए ख़त्म नहीं हुई थी, इसे तो अभी और गहरा और काला होना था। शायद ये अदिति के लिए सबसे लंबी रात होने वाली थी।
ये रात उन दोनों की ज़िंदगी बदलने वाली थी। दोनों अपने घर पहुँचे, अभय उतरकर सीधा घर में चला गया। अदिति भी उतरकर घर चली गई। अभय लिविंग रूम के सोफे पर बैठ गया और अपने कोट को उतार कर साइड में रख दिया और अपनी टाई को ढीला करने लगा। उसके चेहरे पर कोई भी भावना नहीं थी। अदिति बोली, मैं अपने कमरे में जा रही हूँ, गुड नाइट। अभय उसको बिना देखे बोलता है, एक गिलास पानी अभी लाती हूँ और वो एक गिलास पानी लाकर अभय को देती है। मारिया अपने कमरे में जा चुकी थी। जब अदिति पानी अभय को देती है तो उसकी नज़र अभय के हाथ की तरफ़ जाती है तो वो खून देखकर घबराते बोली, खून आपके हाथों से तो खून बह रहा है। वो अभय का हाथ पकड़ ली। अभय उसको यूँ करते बस देख रहा था। अदिति पूछी, आपको चोट कैसे लगी? वो उसकी चोट पर पट्टी लगाती है। अभय बस उसको देख रहा था। उस वक्त अदिति उसको बहुत प्यारी लग रही थी। वो थोड़ी देर के लिए सब कुछ भूल गया। तभी उसकी नज़र अदिति के हाथ की कलाइयों पर पड़े दाग पर जाती है तो राहुल के कस के पकड़ने की वजह से पड़ गए थे। अभय को सब याद आने लगा। उसका चेहरा एक बार फिर से गंभीर हो गया। वो अदिति से पूछता है, अदिति, मैं अगर कुछ पूछूँगा तो क्या सच सच जवाब दोगी? तुम्हें पता है कि मुझे झूठ बिल्कुल पसंद नहीं है, तो उम्मीद है तुम मुझसे झूठ नहीं बोलोगी। अदिति थोड़ा डरी और फिर हिचकिचाते हुए बोली, हाँ। अभय उसकी तरफ़ ध्यान से देखता है और फिर पूछता है, क्या तुम राहुल को पहले से जानती हो? अदिति उसका सवाल सुनकर चौंक गई, फिर कुछ सोचने के बाद बोली, नहीं, मैं उसे नहीं जानती। अभय उसका झूठ सुन के गुस्से से आग बबूला हो गया। उसने अपने हाथों की मुट्ठियाँ बना ली और अदिति की तरफ़ घूरते बोला, क्या तुम सच बोल रही हो? मैं ये आखिरी बार पूछ रहा हूँ। अदिति को अब राहुल से जुड़ी कोई बात नहीं करनी थी। अब वो उसको याद भी नहीं रखना चाहती थी। उसने अभय को देखा, फिर अपनी जगह खड़ी हुई और बोली, मैं उसे नहीं जानती और आप भी मुझसे कोई सवाल मत पूछिए। ये मत भूलिए कि हम लोगों ने पहले ही डिसाइड किया था कि हम दोनों ही एक दूसरे के प्राइवेट लाइफ में कोई दखल नहीं देंगे, तो फिर आप क्यों पूछ रहे हैं? अभय इस बात से इतना नाराज़ हो गया कि वो गुस्से से उठा और अदिति के हाथ को बहुत ज़ोर से पकड़ लिया और उसको अपने रूम में ले गया और उसको अपने बेड पर गिरा देता है और खुद उसके ऊपर आ जाता है। उसके गले पर अपने हाथों को रखता है और उससे कहता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मुझसे झूठ बोलने की? तुमने उस आदमी को चोट पहुंचाया जिसे मैं अपनी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा मानता हूँ। तुमने तो उसको मरने के लिए छोड़ दिया था। तुम्हारी वजह से उसने खुदकुशी करने की कोशिश की। हमेशा खुश रहने वाले इंसान को मैंने दुख के साए में जाते देखा है।
और उन सब की वजह तुम थी। ये सब बोलते समय अभय की आंखों में आंसू थे, क्योंकि इस समय जो लड़की उसके सामने थी वो वह लड़की थी जिससे वो सबसे ज़्यादा प्यार करता था और सबसे ज़्यादा नफरत भी। पर आज उसके प्यार पर उसका गुस्सा भारी पड़ गया। जब अदिति ने ये सुना कि राहुल ने खुद को मारने की कोशिश की, तब वह अंदर तक टूट गई। अब उसको ज़िंदगी से ज़्यादा मौत आसान लग रही थी। उसने अभय के हाथों से अपना हाथ हटा लिया। अभय ने उसकी तरफ नफरत से देखा और फिर उसने उसके गले पर अपनी पकड़ तेज कर दी और बोला, बताओ क्यों किया तुमने ऐसा, क्यों किया? उसकी आंखों से आंसू अदिति के चेहरे पर गिर रहे थे। उसने अदिति को देखा और उससे बोला कि जी तो चाहता है कि तुमको मैं जान से मार डालूं, पर अभय को एहसास होता है कि अदिति अपने आप को बचाने की कोशिश नहीं कर रही है। उसको एक अजीब से डर ने घेर लिया। उसने अदिति के चेहरे की तरफ देखा जो मुस्कुराई जा रही थी। अभय अपने होश में आया। उसने उसकी गर्दन से अपनी पकड़ ढीली कर दी तो अदिति ने उसके हाथों को पकड़ लिया और अपने गले पर लगाकर बोली, नहीं ऐसा मत करो, मार दो मुझे, मार दो मुझे अभय, मैं जीना नहीं चाहती, मुझे मुक्ति दे दो प्लीज़, मुझे मार दो, मुझे से ये दर्द अब और बर्दाश्त नहीं होता, मुझे मार डालो। ये बोलते हुए उसके हाथों से अपना गला दबाने लगती है। अभय जब उसको ऐसे करते देखता है तो वो अपने हाथों को पीछे की तरफ खींचता है और उसकी आंखों में देखता है, जिसमें उसे सिर्फ निराशा, सच्चाई और बहुत सारा दुख दिखता है। अभय उसको छोड़ देता है और खड़ा हो जाता है। फिर वह अदिति के कंधों को पकड़कर बोलता है, क्यों किया तुमने ऐसा, बताओ, बताओ मुझे, तुम क्यों जीना नहीं चाहती, बताओ मुझे, क्यों छोड़ा तुमने उसको? अगर तुम उससे इतना ही ज़्यादा प्यार करती थी तो क्यों धोखा दिया तुमने उसे? अदिति रोते बोली, मेरे पास कोई रास्ता नहीं था, नहीं था कोई और रास्ता, मैंने उसे कभी धोखा नहीं दिया, वो मैं थी जिसके साथ गलत हुआ। अभय ने जब ये सुना तो थोड़ी देर के लिए वो सहम गया। वो बस अदिति को देखते जा रहा था। फिर उसने अदिति की तरफ देखा और बोला, धोखा नहीं दिया, गलत हुआ, क्या गलत हुआ तुम्हारे साथ? आखिर क्या मजबूरी थी तुम्हारी, बताओ मुझे, बताओ मुझे, सब जानना है। अदिति अपने आंखों से आंसू पोंछती और अभय के सामने खड़ी होकर अपने कपड़े निकालने लगती है। अभय जब उसको ये करते देखता है तो उसको कुछ समझ नहीं आता। वो उसको ऐसा करने से रोकता है और बोलता है, ये ये तुम क्या कर रही हो? अदिति उसकी तरफ देखते हुए अपने कपड़ों को निकालती है और बोलती है, आपको जानना था ना कि क्या गलत हुआ है मेरे साथ, मेरी क्या मजबूरी थी, तो देखिए ये थी मेरी मजबूरी। अभय ने अपने आंखों को बंद कर लिया था। अदिति ने फिर कहा, देखिए मुझे, देखिए मेरी तरफ। अभय अपनी आंखें खोलता है और वो अपने सामने अदिति के शरीर को देखता है जिस पर बहुत सारे दाग बने हुए थे। उनको देखकर वो पूरी तरह से टूट गया।
उसके अंदर जैसे दुख का सैलाब उमड़ आया हो। उसने तुरंत सामने रखे चादर को उठाया और उससे अदिति को ढक दिया। उसने उसको गले से लगा लिया और कुछ देर तक वैसे ही लगा रहा, जैसे वो खुद को समेटने की कोशिश कर रहा हो। अदिति बस बोले जा रही थी, मैंने उसे धोखा नहीं दिया। और फिर वो भी धीरे धीरे शांत हो गई। अदिति को अभय की बाहों में बहुत सुकून मिल रहा था। वो अपने आप को पता नहीं क्यों पर उसकी बाहों में बहुत महफूज महसूस कर रही थी। कुछ देर बाद अभय ने उसको अपने गले से लगाए हुए बोला, किसने किया है ये? उसकी आवाज़ लड़खड़ा रही थी। वो अपने आप को रोने से रोक रहा था शायद। बताओ मुझे, उसकी आंखों में खून उतर आया था। बताओ मुझे, सब कुछ जानना है, सब कुछ। अदिति उसको सुन रही थी। उसने मन ही मन कहा, क्या अभय रो रहे हैं? उसने अदिति की तरफ देखा और उसके आंखों में देखते हुए बोला, बताओ मुझे किसने किया है ये? मैं वादा करता हूँ उसको मैं मौत से भी ज़्यादा बुरी सज़ा दूंगा। उन्हें बर्बाद करके रख दूंगा, चाहे वो कोई भी हो। उसको मुझसे अब कोई नहीं बचा पाएगा। अदिति हैरान नज़रों से अभय को देखती है और उसकी आंखों में आंसू भर आते हैं। शायद ये पहली बार था जब उसे किसी ने उसको अकेलेपन का एहसास कराया था, इतना महफूज महसूस कराया हो, किसी ने उसके लिए बदला लेने की बात कही हो। अदिति ने हाँ में अपना सर हिला दिया और बोली, मैं सब कुछ बताऊंगी।